ऐसे अगर आप करते चलोगे ना, डेफिनेटली आप क्वालिफाई कर पाओगे, एक सिस्टमेटिक तरीके से आप क्वालिफाई कर पाओगे। पता क्या है, दो चीजें मैटर करती है हमारी सफलता के पीछे। सबसे पहली जो रीजन है हमारे सक्सेस के पीछे, वो हमारा डिपेंड करता है हम कितना हार्ड वर्क करते हैं, कि हम कितनी उसके प्रति मेहनत करते हैं। और दूसरी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो हमारे पास है टाइम शेड्यूल, कि हम एक प्रॉपर गाइडलाइन के साथ हम उसको स्टडी करते हैं या नहीं स्टडी करते हैं। मैं बहुत सारे स्टूडेंट को ऐसे जानता हूं जिनके अंदर नॉलेज है, क्वालिटी है, बट क्या करते हैं वो तैयारी करते रहते, समझते रहते रहते हैं, बट वो टेस्ट नहीं दिया, वो प्रैक्टिस नहीं करते, तो उनका क्या है, उनका वहाँ पे माइंड वर्क नहीं कर पाता। क्या होता है कि वो जो जैसे ही क्वेश्चन को देखते हैं वहाँ पर जल हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो उनका जो एक्स्ट्रा वर्क है, जो उनको सोचने का टाइम मिलता है, वो उनको नहीं मिल पाया। क्योंकि पता क्या होता है, जब हम टेस्ट देते हैं ना, तो हमारा जो माइंड है ना वो और ज़्यादा वर्क करता है एज कंपेयर टू हम सिंपल हम कोई स्टडी करते तब। जैसे आपने कई बार ये देखा होगा, जैसे सपोज करो मंडे को आपका एग्जाम है और संडे को आप पढ़ते हो ना, तो नाइट तक आप पढ़ते रहते हो, आपके ऊपर प्रेशर क्रिएट होता है। आप पूरी नाइट संडे को पढ़ लिए, आपको पता ही नहीं चला कि आपने इतने घंटे आप कैसे स्टडी कर ली। क्यों? क्योंकि आपके माइंड में प्रेशर है कि मंडे का टेस्ट है, और उस प्रेशर के अंदर हम स्टडी कर पाते हैं। और इसलिए जो है कई स्टूडेंट का मैंने एक सबसे बड़ी कमी ये देखी है, कई स्टूडेंट ये कहते हैं सर पहले मैं रियल कंप्लीट फिनिश कर देता हूँ, मैं लीनियर पूरा कंप्लीट फिनिश कर देता हूँ, मैं ओडी पूरा कंप्लीट फिनिश कर देता हूँ और फिर बाद में दूसरे टॉपिक पे आऊँगा। मैं कहूँगा एक बात बताइए, आप आपके घर पे मान लीजिए कोई रिलेटिव आता है, ठीक है, आपके पास वो जो है आप पंद्रह दिन उसके साथ रहते हो, ठीक है, उसके बाद वो चला जाता है, आप उसे कोई बात नहीं करते, कोई कॉन्टैक्ट नहीं करते, क्या होगा पता है, आपके अंदर जो मेमोरी थी ना, जो आपने उसके साथ पल बिताए हुए, पल आपने उसके साथ जो अच्छी बातें की हुई है या जो आपके साथ वो रहा है, कुछ टाइम तक तो आपके माइंड में सेट वो गया है, आप उसको महसूस कर रहे हो, याद कर रहे हो, बात कर रहे हो, और कुछ टाइम बाद पता क्या होगा, दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन, पच्चीस दिन डिस्कनेक्ट हो जाओगे आप उससे, वो सारी चीज़ें नहीं रहेगी आपके माइंड के अंदर। क्यों? क्योंकि जो माइंड है हमारा उसी चीज़ को याद रखता है जिसको हम रिवाइज करते रहते हैं, रिवाइज करते रहते हैं। सिमिलरली ये है, आपने सपोज करो रियल का सिलेबस पूरा कर दिया, ठीक है, रियल का सिलेबस पूरा करने के बाद जब आप लीनियर पूरा करने गए या ओडी पूरा करने गए ना, उस दौरान आपको वन मंथ हो चुका होगा रियल को, और दोबारा फिर देखोगे वो माइंड से स्किप हो चुका है। इसलिए क्या है, फिर आपको ये लगेगा मुझे तो रियल आता ही नहीं, और फिर आप एग्जाम टाइम में ये देखते हो अब मैं क्या स्टडी करूं, रियल उठाऊं या लीनियर उठाऊं या क्या उठाऊं। इसलिए क्या है, ऐसी जो ये प्लानिंग करते हैं ना वो रॉन्ग है। मैं हमेशा एक चीज।